Brahmastra, आजकल ये शब्द काफी डिमांड में है, फिल्म के ट्रेलर ने बवाल मचा दिया है। लेकिन brahmastra की असली कहानी क्या है, सिर्फ एक मिनट में पीएचडी करवा दूंगी आपकी। Hindu Mythology का सबसे खतरनाक हथियार जो पूरे यूनिवर्स को खत्म करने की ताकत रखता है। इसको बनाया था लॉर्ड ब्रह्मा ने सत्य और धर्म की रक्षा करने के लिए। लेकिन ये ऐसे ही नहीं मिलता, ब्रह्मा या शिव दोनों में से किसी की तपस्या करिए तब वरदान में मांग सकते हो। इस्तेमाल करने के लिए खास मंत्र बोला जाता है, उसके बाद आसमान में आग का गुब्बारा फूलता है, जमीन पे दोबारा घास कभी नहीं उगती और समुद्र आग की गर्मी से भाप बन के सूख जाता है हमेशा हमेशा के लिए। एक खास बात और है, brahmastra टारगेट स्पेसिफिक होता है, मतलब चलाने से पहले दुश्मन का नाम बताना पड़ता है। उस नाम के अलावा ये किसी और को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, लेकिन अपने शिकार का पीछा ये कभी नहीं छोड़ेगा। रामायण में श्री राम ने रावण को मारने के लिए brahmastra का इस्तेमाल किया था। इसके अलावा महाभारत में भी अर्जुन और अश्वत्थामा ने एक दूसरे पे इसी हथियार से हमला किया। तब श्री कृष्ण ने दुनिया को खत्म होने से बचाने के लिए इनको रोक दिया था।